आज का वीडियो न मेरे लिए एक बहुत बड़ा टास्क होने वाला है क्योंकि मैं आयो यूँ अपनी मम्मी के घर पे और आट एंड क्राक्ट का समान मेरे पास में यहां ना के बराबर है कुछ कलर्स और ब्रशिस तो अपने साथ में ले आई थी पट सारा समान लाना तो इं निकालेंगे मम्मी के घर का चार चक्कर निकालके ले आई हूँ यह खुब सारा समान अब इन सारे समान से मैं क्या बना सकती हूँ देखते हैं इस वीडियो में सबसे पहले मैं ले रही हूँ A4 शीट और इसे डबल फोल्ड करकर दो इंच के उपर मार्क लगाकर मैं इसे क कर आई अब इसे कार्डबूड लेंगे और उस कार्डबूड पे शेप को रखेंगे और साथ में एक यह प्लाइवूड का स्कुएर टुकडा पड़ा था इसको भी इसके उपर रखकर हम इसी के साइस का हम एक कार्डबूड कर लेंगे और मुझे बनानी है छे इस कट करी थी उसी के साइज की ये दो स्ट्रिप्स हमें मिल जाए फेविकॉल लगा कर थोड़ी देर मास्किंग टेप लगा कर हम इसे छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए तब तक प्लाइवुड जो थी उसको हम काड़ बोड पे अच्छी तरिके से फेविकॉ लगा कर और दोनों तरफ एक बॉडर जैसा बना देंगे और इस नीचे से भी कट कर देंगे अब मुझे बनाने हैं पेपर रूल स्टिक्स जिसके लिए मैं कुछ न्यूस पेपर की स्ट्रिप्स कट कर ली है और अब हम इसे रूल करते जाएंगे और खूब सारे पेपर र अब मैं क्या कर रही हूं तीन पेपर रोल स्टिक ले रही हूं और एक पैटर्न बना रही हूं जैसे हम चोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही अमें इसको बनाते जाना है और जैसे ही यह एक जो स्ट्रिप है वो खतम हो जाए तो दूसरी स्ट्रिप को उसके अंदर इस तर उसके अंदर हम इन सब को पेस्ट कर देंगे तो चलो फेवी कॉल लगाकर इन सब को पेस्ट कर देते हैं तो इस तरीके से ही एक मेकरे में की डिजाइन जैसा बन गया है और जो भी एकस्टा स्ट्रिप्स नीचे निकली हुई थी उसको हम कट कर देंगे अब जो यह कार्डबोर्ड की रफ एजिस ना इनको कवर करने के लिए कुछ पेपर के स्ट्रिप्स मैंने कट कर ली है और थोड़ा फेवी कॉल में थोड़ा सा पानी मिक्स करके इस तरीके का पेस्ट पना लिया है और पेपर पे अच्छे से लगा कर हम इनको जितने भी कार् यह तीन से चार गंटे में यह जो पेपर की स्ट्रिप्स है फेवी कॉल से अच्छे से चिपक गई है और सूक चुकी है अब इसके बाद हम डेकोरेशन का काम शुरू करते हैं तो पिस्ता के कुछ चिलके मैंने लिये उस पे मैं इस टाइप से पिष्टा के चिलकों से डिजाइन रख रही हूं बिलकुल और यह जो आपको ब्लू कलर में बीच में जो लग रहा है इसको मैंने उल्टा करके रख दिया था और इसका निशान लगा कर एक पीच में प्लाइवूड पे बीच में स्क्वार से डिजाइन को छोड़ दिया है ताकि जो मिरर है उसको में निशाने वो कवर हुए पीचे ना एक डॉक की भॉकने की वोईस आ रही होगी प्लीज उसे इग्नॉर करना है यार बताए आपको जब से मैं यहाँ आई हूँ ना मैंने उसकी एक बार भी आवाज नहीं सुनी और जब से मैं इस वीडियो बनाने बैठी हूँ वो कंट कंटिनुसली इरिटेट किये जा रहा है तो आप लोगों की लाइफ में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो आप लोगों को ऐसे कंटिनुसली इरिटेट करते हैं तो आप लोग उसे कैसे डील करते हो मैं तो सिर्फ इग्नॉर ही कर सकती हूँ और वही करे जा रही हूँ तो चलो फ क्योंकि मैंने इसको ब्राइट कलर में रखा थो तो उसे थोड़ा सा कलर फुल बना दिया है को आप अब मैं बनाओंगी खुब सारी कलर फुल टैसल्स और मेरी सारी टैसल एक ही साइज три बने उसके लिए के मैं ले रही हूं एक कार्डबोर्ड और उसके उपर हर वूल के मैं 20 राउंड्स निकाल रही हूं ताकि मेरी जितनी भी टैसल्स हैं वो सेम साइस की बने तो इस तरीके से हम इन सब को रैडी कर लेते हैं सारी टैसल्स रडी हूचुकी है तो अब हमें इसे इस कार्डबोर्ड पे पेस्ट करना है तो उल्टी साइड में हम इसे रखकर एक पर मास्किंग टेप से हम इसे लगाते जाएंगे जिस हिसाब से हमें कलर कॉंबिनेशन से इनके रखने हैं उस अकॉर्डिंग हमें मास्किंग टेप से इनके लगा देंगे एक बर हम इनको मास्किंग टेप से लगा देंगे फिर हम फेविकॉल लगा कर और इस टाइप की डूरी से हम इसको पेस्ट कर देंगे तो ये मैंने एक डूरी नीचे लगाई है और एक डूरी इस साइड में लगाई ये तो दोनों और जो मैं मिरर बोल रही थी आपको वो मिरर लेंगे और खुब सारा फेविकॉल लगा कर हमने जो जगह छोड़ी थी ना स्क्वेर इसके मिरर के लिए अब हम वहां पर इस मिरर को पेस्ट कर देंगे और इसके बीच में भी हम थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे तो अल्मोस्ट हमारा मिरर अब रेडी हो चुका है यह पीस थोड़ा सा हेवी है इसके लिए हम इस पे जो हुक लगाएंगे वो मजबूत होना चाहिए इसलिए मैं ऐलुमिनियूम वायर और एमसिल का यूज़ कर रही हूँ एमसिल में हाडनर और रेजिन दो पैकेट निकलते हैं दोनों को मिक्स करकर हम अलुमिनियूम वायर को और इस कार्टबर्ड पे अच्छे से चिपका देंगे 6-7 गंटे में अच्छे से ड्राइ हो जाएगा उसके बाद हम इसको वाल पे हैंक कर सकते हैं तो इस तरीके से मेरा आज का टास्क हुआ कंप्लीट कैसा लगा आपको आज का वीडियो आई होप आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना शेर करना कमेंट करना और नॉटिफिकेशन बैल आइकन सरूर प्रेस कर देना तो फिर मेलोंगी एक नए उंट्रस्टिंग वीडियो के साथ में अगले हवते